तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Copyright Strike आपको कैसे मिलते हैं और आप जो है किसी दूसरे को खुद जो है Copyright Strike कैसे दे पाओगे और Copyright Strike का जो ऑप्शन जो होता है वो दिखता कहाँ पे है और Copyright Strike जो है ऑप्शन आपको कब मिलेगा, ठीक है, इसके बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो को देखते रहना एंड तक, अगर वीडियो सही लगे तो इस वीडियो को कर देना लाइक। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले जो है कॉपीराइट ऑप्शन पे हम जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे, और उसके बाद जो है आपको बताएंगे कि कैसे जो है आपको खुद दूसरे को जो है Copyright Strike देना है या आपको जो है कैसे जो है Copyright Strike मिलता है, ठीक है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा कि यहाँ पे जो है क्लिक कर देना होगा इस लोगो पे, आपके चैनल का जो है लोगो दिखेगा यहाँ पे, तो इसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद यहाँ पे जो है आपको यूट्यूब स्टूडियो का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो यूट्यूब स्टूडियो पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से जो है पेज ओपन हो जाएगा, आपके जो है YouTube channel के डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको जो है Copyright Strike मिलेगा तो वो नोटिफिकेशन जो है आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है, जब आपको Copyright Strike मिलेगा तो। बाकी चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि बाकी अगर आप किसी को भी Copyright Strike देना चाहते हो तो इसके लिए जो है कोई वजह होना चाहिए जब आप जो है किसी को Copyright Strike दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको करना क्या होगा, उस ऑप्शन पे जाना पड़ेगा Copyright Strike देने के लिए। तो यहाँ पे जो है आपको नीचे की ओर आना है और यहाँ पे जो है आपको वो ऑप्शन मिलेगा कॉपीराइट यहाँ पे लिख के दिख रहा है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको जब मिलेगा जब आपका चैनल जो है मोनेटाइज होगा, जब आप जो है गूगल एडसेंस से जो है आप अपने चैनल को लिंक कर दोगे तब, ठीक है। बाकी वैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कॉपीराइट का ऑप्शन, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो है मेरा तीन वीडियो दिख रहा है, ठीक है। ये तीन वीडियो जो है किसी भाई ने जो है मेरे YouTube channel से डाउनलोड करके और वो अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारे पास इसका जो है नोटिफिकेशन आ जाता है, जवाब आ जाता है। जब आप जो है यहाँ Copyright Strike पे क्लिक करोगे तो आपका भी जो है वीडियो अगर कोई डाउनलोड करके रखा होगा अपने चैनल पे तो वो वीडियो जो है इस ऑप्शन के अंदर में आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि सबसे पहले जो है आप यहाँ पे वीडियो डिलीट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करोगे और उसके बाद जो है यहाँ पे करना क्या है कि यहाँ पे जो है डिलीट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे रिक्वेस्ट रिमूवल पे क्लिक करके डिलीट कर सकते हो, ठीक है।
बाकी अब मैं आपको बताता हूँ कि करना क्या है। तो यहाँ पे जो है होता क्या है कि यहाँ पे और भी ऑप्शन है, उसके बारे में भी आपको मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो है ये ऑप्शन जो आपको दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पे जो है फाइल का इस पे लिखा हुआ है मूवी टू अर्चीव, ठीक है। अगर आप इस पे क्लिक करोगे तो होगा क्या कि धोखे से जैसे आपके चैनल पे वो वीडियो नहीं रहेगा और वो वीडियो जो है दूसरे के चैनल पे अपलोड है, तो उसके चैनल पे से जो है आप फाइल के अंदर में जो है यहाँ पे मूवी कर सकते हो, ठीक है। आप अपने पास जो है ला सकते हो उस वीडियो को। दूसरा जो है यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि उस भाई को जो है आप बोल सकते हो कि आप जो है अपने चैनल पे से वीडियो हटा लो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है लिख के आ रहा होगा रिक्वेस्ट वीडियो रिमूवल, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे आप जो है मैसेज कर सकते हो, कांटेक्ट कर सकते हो उसके चैनल से, ठीक है। उसको मैसेज कर सकते हो कि बोल सकते हो भाई ये मेरा कंटेंट है, मैं इस कंटेंट को बनाया हूँ, तो आप जो है अपने चैनल पे से प्लीज़ हटा लो, ठीक है। तो अगर वो मानेगा तो ठीक है, अगर नहीं मानेगा तो आपको करना क्या है कि स्ट्राइक देना है। तो स्ट्राइक कैसे देना है, तो यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारा ऑप्शन आपको मिल जाता है, कॉन्टैक्ट चैनल का, उसके बाद जो रिक्वेस्ट रिमूवल का, उसके बाद आर्चीव का, ठीक है। बाकी एक बात मैं आपको बताया हूँ कि यार अगर आपको जो है कॉपीराइट स्ट्राइक मिलता है तो वो दिखता कहाँ पे है, तो शुरू में ही मैंने आपको बता दिया, ठीक है। वो जो है नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, ठीक है। फिर से मैं एक बार अभी मैं आपको बता दूंगा। बाकी बहुत सारे चैनल पे से होता क्या है कि यार वीडियो जो है डिलीट हो जाता है, तो ऐसे में सोच में पड़ जाते हैं। तो भाई आप जो है किसी के कंटेंट को आप अपने चैनल पे नहीं डाल सकते हो। आप जो है यहाँ पे सीधा सीधी लाइव देख सकते हो कि यहाँ पे जो है ऑप्शन आ जाता है। अगर आप किसी के भी वीडियो डाउनलोड करोगे, अपने चैनल पे अपलोड करोगे, तो उनके पास जो है वो नोटिफिकेशन चला जाएगा, उनको जो है मालूम चल जाएगा, जैसे कि आप अभी देख रहे हो। बाकी चलिए यहाँ पे जो है मैंने टिक कर दिया, टिक यहाँ पे जो है इस पे जो है टिक कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद जो है इस पे से हटा देता हूँ। बाकी आपका मर्जी है, अगर आप इसको रहने देना चाहते हो वीडियो को तो ठीक है, नहीं तो अगर आप डिलीट करना चाहते हो तो आप डिलीट कर सकते हो। तो जैसे कि यहाँ पे जो है मैंने टिक कर दिया, टिक करने के बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट रिमूवल पे क्लिक कर दूँगा। तो क्लिक होने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद जो है आप यहाँ पे क्या कर सकते हो कि इस फॉर्म को भर सकते हो। भरने के बाद जो है आप सबमिट पे क्लिक कर सकते हो ऊपर, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप नीचे की और आके देख लेना है कि इसमें जो है आपको करना क्या क्या है, ठीक। बाकी उसके बाद जो है आपको करना क्या है कि ऊपर जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो होगा क्या कि सबसे पहले उनके पास जो है नोटिफिकेशन पहुंचेगा। उसके बाद जो है वो भाई क्या करेगा कि मैसेज को पढ़ने के बाद जो है वो अपना जो है क्या कर सकता है कि अपने चैनल पे से जो है वीडियो को डिलीट कर देगा खुद ही, ठीक है। मेरे पास भी बहुत ही सारा जो है इस प्रकार का जो है नोटिफिकेशन आया था, तो मैं किया क्या हूँ कि डायरेक्ट जो है वीडियो को डिलीट कर देता था। जब मेरा नया चैनल था, जब मैं कुछ भी नहीं जानता था, तो मैं भी क्या करता था कि दूसरे का वीडियो जो है अपने चैनल पे अपलोड कर लेता था। तो ऐसे में जो है हमारे पास तुरंत के तुरंत नोटिफिकेशन भी आ जाता था, तो मुझे जो है वीडियो को डिलीट करना पड़ता था, क्योंकि हम दूसरे का कंटेंट जो है अपने चैनल पे नहीं रख सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे अगर नहीं डिलीट करते हैं इन दोनों इन दोनों वीडियो को, ठीक है, तो उनको जो है कोई फ़ायदा भी नहीं है इससे, ठीक है। तो हमने इस दोनों वीडियो को क्यों छोड़ दिया है, छोड़ दिया हूँ इसलिए कि कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं यार, थोड़े दिन और जो है मैं इसको रहने देता हूँ, उसके बाद जो है मैं डिलीट कर दूँगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे आपने देख लिया कि किस तरीके से जो है यहाँ पे आपको जो है स्ट्राइक देना है और कैसे जो है आपको मिलते हैं। तो चलिए मैं एक बार और मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो है आपको डैशबोर्ड पे क्लिक कर देना है। फिर से क्लिक होने के बाद जो है यहाँ पे देख सकते हो कि डैशबोर्ड जो है फिर से ओपन हो गया। ओपन होने के बाद जो है यहाँ पे जो है आपका वो नोटिफिकेशन दिखेगा जब आपको स्ट्राइक मिलेगा तब, ठीक है। नहीं तो आपको करना क्या है कि ऐसा कोई काम ही नहीं करना है जिससे कि आपको जो है Copyright Strike का नोटिफिकेशन यहाँ पे आए, ठीक है। सबसे पहली बात होता क्या है कि अगर आप गलती करते हो तभी जो है आपके साथ ऐसा सीन होता है, ठीक है। आप जो है अपना खुद का कंटेंट बनाओ और आप जो है अपने चैनल पे अपलोड करो, ठीक है। कभी भी लाइफ में कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाला है, ठीक है। तो जो जानकारी था मैंने आपको दे दिया। बाकी आपको मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया होगा तो आपको करना क्या है कि इस वीडियो में आपको कमेंट करना है। बाकी चलिए, अगर ये जानकारी आपको सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना लाइक। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होगा कि आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।